नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का Notebook IAS में स्वागत है। मैं यश कुमार आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण current affair, daily current affair का मुद्दा लेकर आया हूं, जो कि आप लोगों को जानना बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग जैसा जानते हैं जब भी विधानसभा चुनाव आता है अथवा जो लोकसभा चुनाव आता है तो उसमें एक हमेशा अक्सर चुनाव सुनाई देता है कि अब मॉडल codeofconduct यानी कि चुनाव आचार संहिता लागू हो गई है, तो वह क्या होती है और वह क्यों लागू किया जाता है और उसकी प्रक्रिया क्या होती है और इसका इतिहास भारत में क्या रहा है, कब से यह आया और क्या क्या इसमें प्रावधान होता है। आइए हम लोग उसी के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग चुनाव आय चुनाव आयोग के बारे में समझें, क्योंकि यह जो प्रक्रिया होती है आदर्श चुनाव आचार संहिता, संहिता का मतलब होता है एक कोड, कोड का मतलब होता है नियम। तो यह चुनाव आचार संहिता जो लागू की जाती है वह इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा लागू की जाती है और यह जो संविधान में प्रावधान दिया गया है यह अनुच्छेद 324 में प्रावधान दिया गया है, 324 में उल्लेख है। और प्रारंभ में अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ नवासी तक इसमें सिर्फ एक ही चीफ इलेक्शन कमीशन होते थे। फिर उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में आपका अक्टूबर के महीने में यह जो आयुक्त की संख्या थी वह एक से बढ़ाकर तीन कर दी गई थी, क्योंकि आप लोग जैसा जानते हैं इकसठवां चुनाव जो संविधान संशोधन था उसके द्वारा आपका जो मतदाताओं की आयु जो थी वह 21 वर्ष से घटाकर आपका कितना कर दी गई थी, 18 वर्ष कर दी गई थी। जब 18 वर्ष कर दी गई थी तो एक बैग जनसंख्या ज़्यादा बढ़ गया, जो मतदाताओं की संख्या ज़्यादा बढ़ गई, तो मतदाताओं की संख्या ज़्यादा बढ़ गई तो चुनाव आयुक्तों की संख्या भी बढ़ाने की मांग होने लगी। तो उन्नीस सौ नवासी में पहली बार तीन चुनाव आयुक्त हुए, एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य चुनाव आयुक्त। फिर उसके बाद यह जनवरी 1990 तक यह प्रक्रिया चलती है। फिर उसके बाद क्या होता है कि जनवरी 1990 में फिर इसको ख़त्म कर दिया जाता है, पुनः एक चुनाव आयुक्त जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं वहीं रह जाते हैं। फिर उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे से जो है कि आपका तीन चुनाव आयुक्त, यह अक्टूबर 16 अक्टूबर है, वहीं से फिर तीन चुनाव आयुक्तों की, एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो आयुक्तों के रूप में रखा गया। और इसमें जब भी कोई फैसला लिया जाता है यह अर्ध न्यायिक बॉडी है और यह जब भी यह फैसला लेती है, यह बहुमत के रूप में लेती है, न कि मुख्य चुनाव आयुक्त का सर्वे सर्वा इसमें कोई रोल नहीं होता है। जब भी अगर दो लोग किसी के फेवर में आ गए कि यह चीज़ आचार संहिता का उल्लंघन हुआ है तो उस पर अपना डिसीजन दे देंगे, चाहे वह मुख्य चुनाव आयुक्त तो उस डिसीजन के डीफर अपना मतदान रखते हो या मत रखते हो, उससे कोई मतलब नहीं है। अगर बात किया जाए इसकी स्थापना की, तो जो आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो गठन किया गया था, यह 25 जनवरी 25 जनवरी 1950 को इसका गठन किया गया था। इसीलिए आपका 25 जनवरी को 2012 से प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। आइए हम लोग अब अपने टॉपिक पर चलते हैं। उससे पहले एक और महत्वपूर्ण आप लोगों को वह बतला दूं, इसमें जो मुख्य चुनाव आयुक्त तो होते हैं उनकी जो नियुक्ति होती है वह छः वर्ष या आपका पैंसठ वर्ष के लिए होती है। तो इस फैक्ट को भी आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि परीक्षा के दृष्टि से या जितने भी मैं फैक्ट बतलाया हूँ सब के सब आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आइए हम लोग चुनाव आदर्श चुनाव आचार संहिता के बारे में बात कर लेते हैं। उस आइए हम लोग आगे बात करते हैं। भारत में जो आपका राष्ट्रीय दल या राज्य दल या अन्य, जैसे अमेरिका में दो दलों की है आपका डेमोक्रेटिक और आपका, और वह इंग्लैंड में भी दो दल हैं, वैसे भारत में नहीं है। भारत में आपके मल्टी पार्टी सिस्टम है, यानी बहुदलीय व्यवस्था है, किसी एक दल या दो दल को प्रधानता नहीं दी गई है। जैसे चाइना में है कि एक ही दल आपका मेन सत्ता में सत्ता में शीर्ष नेतृत्व तक बैठते हैं, उन कोई व्यक्ति उसको व्यक्तियों का परिवर्तन होता रहता है और वह दस साल के लिए चुने जाते हैं। वहीं भारत में मल्टी पार्टी सिस्टम है, यानी बहुदलीय व्यवस्था है। तो इसमें किसी व्यक्ति, दल या संगठन के लिए निर्धारित सामाजिक व्यवहार, नियम, उत्तरदायित्वों को ही के समूह को क्या कहा जाता है? चुनाव आचार संहिता या आदर्श चुनाव आचार संहिता कहा जाता है। इसमें वे सभी व्यक्ति आ जाते हैं और इसकी यह उस तारीख से इसकी घोषणा हो जाती है जब जिस तारीख से चुनाव का ऐलान होता है, किसी राज्य अथवा लोकसभा चुनाव का ऐलान होता है, उसी के उसी तारीख से यह आदर्श चुनाव आचार संहिता आपका लागू हो जाता है। आइए हम लोग आगे देख लेते हैं।
अगर इसके इतिहास की बात की जाए तो 1960 में केरल विधानसभा चुनाव में वहाँ की जो राज्य प्रशासन थी वह राजनीतिक दलों के लिए एक आचार संहिता का तैयार किया था। यह क्यों की तैयार किया जाता है? क्योंकि जितने भी पार्टी हैं, आप समझ लीजिए एक ग्राउंड है, एक ग्राउंड है, अगर मान लीजिए क्रिकेट का मैदान है या कोई मैदान है, उसमें अगर सबके लिए एक इक्वल प्लेइंग जो फील्ड है वह अगर नहीं मिलेगा तो वहाँ पर चुनाव जो होता है, जो डेमोक्रेसी होती है, उसके लिए एक सबसे बड़ा खतरा हो जाता है, क्योंकि एक दल का उस पर ज़्यादा प्रभाव हो जाता है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं ऑटोक्रेसी, तानाशाही की स्थिति आ जाती है या डिक्टेटरशिप की स्थिति आ जाती है। इसीलिए जब चुनाव आता है तो चुनाव आचार संहिता लागू कर दिया जाता है ताकि जितनी भी दल हैं अथवा क्षेत्रीय या निर्दलीय भी दल हैं, सबके लिए एक समान प्लेइंग फील्ड प्रदान किया जा सके। फिर उसके बाद देखते हैं, सबसे पहले आप लोग यह फैक्ट याद करिएगा कि केरल विधानसभा द्वारा सबसे पहले तैयार किया गया था। उसके बाद उन्नीस सौ बासठ में निर्वाचन आयोग ने सभी राजनीतिक दल अथवा राज्य के जो सरकारें थे उनसे फीडबैक लिया और उसके रूप में एक प्रारूप भेजा, मतलब कि एक प्रारूप तैयार करवाया जो कि आपके राजनीतिक दलों और जो राज्य में सरकारें थी उनसे सुझाव मांगा गया। फिर 1971 में जब लोकसभा चुनाव हुआ था उसी के दौरान आपका आचार सुना, चुनाव आ, चुनाव आचार संहिता आपका औपचारिक रूप से लागू हुआ। तो यह पूछा जाए आपसे कि आदर्श चुनाव आचार संहिता कब लागू हुआ था औपचारिक रूप से, तो वह आपका 1971 से लागू हुआ था। 1990 में चुनाव आयोग ने आचार संहिता को और मजबूती, मजबूत किया और पारदर्शिता और जवाबदेही बढ़ाने के लिए नए नियम इसमें शामिल किया गया ताकि ट्रांसपेरेंसी हो और इसमें जवाबदेही हो। अगर मान लीजिए कोई नेता या कोई दल का अगर वह चुनाव के दौरान वैसी बातें बोलते हैं तो उनको जवाबदेही हो और उनके जो भाषण है उसमें पारदर्शिता हो, वह पैसे जो खर्च कर रहे हैं, राजनीतिक दल खर्च कर रही है, उसमें पारदर्शिता हो कि एक कैप जो लगाया जाता है कि एक करोड़ या नब्बे लाख रुपए तक खर्च कर सकते हैं, तो उससे कैप से वह ज़्यादा न कर सकें, वह कितना खर्च कर रहे हैं इस पर एक कैप निर्धारित, ताकि ऐसा न हो कि चुनाव के दौरान एक पार्टी खूब खर्च कर दी पैसा और उसका जो एक प्रचार का तंत्र है उसके द्वारा वह जनता को अपने तरफ आकर्षित कर ली, तो वहाँ पर भी कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली रूप में उसे चुनाव मैनिपुलेशन के श्रेणी में लाया जाता है।
अगर वहीं 2000 की बात की जाए तो आचार संहिता में और सुधार किए गए और जिसमें राजनीतिक दलों द्वारा किए जाने वाले जो खर्च थे उसकी सीमा लगा दी गई। सीमा का इन सेंस तात्पर्य है कि मान लीजिए कोई लोकसभा क्षेत्र है, उस क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्र में है अथवा वह शहरी क्षेत्र में है, तो उस पर एक सीमा 20 लाख रुपए तक सपोज दैट मान लीजिए वहाँ खर्च करना है, तो 20 लाख एक सीमा लगा दी गई, उससे ज़्यादा वह खर्च नहीं किया जा सकता है, ताकि एक ऐसा हो कि जो व्यक्ति मान लीजिए उसके पास पैसे की कमी है, कोई चीज़ है, तो उसके लिए भी वही समान फील्ड प्रदान की जा सके ताकि वह चुनाव उसी मजबूती के साथ लड़ सके। आइए हम लोग आगे बात कर लेते हैं, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। चुनाव के दौरान स्वतंत्र, निष्पक्ष चुनाव को सुनिश्चित करने के लिए राजनीतिक दलों, उम्मीदवारों और सरकारों के लिए आचरण का एक समूह है। यह क्या है? एक आचरण का समूह है कि आपका आचरण ऐसा होना चाहिए, आप इससे आगे नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि वायलेशन होता है तो कई बार यह चुनाव आयोग में इसकी शिकायत भी राजनीतिक पार्टियां एक दूसरे के खिलाफ ले जाती हैं कि यह भाषण ऐसे दिए गए जो कि चुनाव के कई चीज़ों को प्रभावित करती हैं, चुनाव आचार संहिता को प्रभावित करती हैं। वहीं आपका है आदर्श चुनाव सही आयोग द्वारा जो लागू किया जाता है, इसे आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा लागू किया जाता है। सुनील, यह बूझ जा रहा है, यहाँ क्यों रख दिए हैं आप लोग? उसको रोकिए, चालू करूं। आइए हम लोग आगे देखते हैं इसकी भूमिका क्या है। संविधान में अनुच्छेद 324 में, जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बतला चुका हूं, संसद और विधानमंडलों के लिए स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण, यह तीनों आप लोग वर्ड को याद रखिएगा क्योंकि यही वर्ड पर पूरा चुनाव की प्रक्रिया डिपेंड करती है। निर्वाचनों के आयोजन हेतु अपने सांविधिक कर्तव्यों के निर्वहन में केंद्र तथा राज्यों के सत्तारूढ़ दल और निर्वाचन लड़ने वाले उम्मीदवारों द्वारा इनका अनुपालन करना सुनिश्चित होता है, ताकि जो आपका स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण मतदान हो सके। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो दायित्व तो होता है आपका ईसीआई का, वह आपका प्रेसिडेंट, भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उनका चुनाव, वाइस प्रेसिडेंट और आपका लोकसभा, आब्लिक प्लस राज्यसभा और आपका विधानसभा, विधानसभा आब्लिक विधान परिषद, इन सभी का आपका चुनाव कराने का दायित्व तो होता है। लेकिन जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू होता है वह लोकसभा और विधानसभा के चुनावों में लागू होता है, क्योंकि इसमें डायरेक्ट जनता के द्वारा प्रतिनिधि चुने जाते हैं। आइए हम लोग आगे देख लेते हैं। तारीख तक प्रवृत्ति रहेगा। जो चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तारीख की घोषणा की तारीख से लागू किया जाता है और यह चुनाव प्रक्रिया के पूर्ण होने तक लागू होता है। इसमें जो कुछ नोट दिया गया है उसको हम लोग देख लेते हैं। चुनाव आयोग, जो चुनाव आयोग लोकसभा चुनाव के दौरान जो चुनाव आचार संहिता है पूरे देश में लागू होता है, जबकि अगर विधानसभा चुनाव की बात की जाए तो जो स्पेसिफिक राज्य है, मान लीजिए सपोज दैट उत्तर प्रदेश है या अगले साल आपका बिहार में चुनाव होने जा रहा है, तो बिहार जो राज्य है या दिल्ली में चुनाव होने जा रहा है अगले साल, तो यहीं पर आपका मॉडल कोडofconduct लागू होगा। जबकि आपका अगर लोकसभा चुनाव हो रहा है, जैसे आपका 19 अप्रैल से चालू है और 1 जून तक चलेगा, 4 जून को आपका काउंटिंग होगी और उम्मीद है उसी दिन रिजल्ट आ जाएगा। तो अगर लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो लोकसभा चुनाव में संपूर्ण भारत में यह मॉडल कोडofconduct लागू होता है और वर्तमान समय में लागू है। आइए हम लोग विशेषता की बात कर लेते हैं। स्वैच्छिक, स्वैच्छिक के बारे में देख लेते हैं। आचार संहिता कानून जो है यह बाध्यकारी नहीं है, यह आप लोग ध्यान दीजिएगा, बल्कि राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के बीच एक समझौता है, एक आपका एग्रीमेंट है। वहीं अगर नैतिक की बात की जाए तो यह नैतिकता और निष्पक्षता के सिद्धांत पर आधारित है। और वहीं निष्पक्षता की बात की जाए तो सभी उम्मीदवारों के लिए समान अवसर सुनिश्चित करना, यानी कि इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना किसका दायित्व होता है? चुनाव आयोग का दायित्व होता है। और इस समय चुनाव आयोग बहुत ही मजबूत स्थिति में आ जाता है। स्वतंत्र, स्वतंत्रता की बात की जाए तो मतदाताओं को स्वतंत्र और निष्पक्ष तारीख, तरीके से मतदान कराने की स्वतंत्रता होती है। आप लोग जैसा जहां भी देखते होंगे, अगर विधानसभा का चुनाव है या तो लोकसभा का चुनाव है तो वहां पर स्टेट पुलिस होती ही है, साथ में आपका जो पैरामिलिट्री फोर्स होती है उसका भी वहां पर डिप्लॉयड किया जाता है।
आगे आपका है पारदर्शिता। चुनाव प्रक्रिया में पारदर्शिता लाना, जो भी चीज़ें हैं उसमें आपकी ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। फिर वही है जवाबदेही, राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों को जवाबदेह बनाना। और वहीं बात की जाए गतिशीलता, समय के साथ इसके जो आचार संहिता है इसमें परिवर्तन किया जाता है और लचीलापन विभिन्न स्थितियों के अनुकूल हो सकता है। मान लीजिए कहीं कोई वैसी चीज़ है तो उसके अनुसार उसमें परिवर्तन होता रहता है। प्रभावी, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव को सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। लास्ट में जाते जाते आप लोगों को एक चीज़ बतला दूं, भारत के अभी तक के सबसे अच्छे जो चुनाव आयुक्त थे वह टी एन शेषन थे। वह इतने स्ट्रांग थे कि कभी-कभी जो लिफाफा आता था, जो लेटर आता था चुनाव आयोग के रूप में, अगर वहाँ भारत सरकार लिखा रहता था तो वह ऑब्जेक्शन वह कर देते थे। और उस समय समझ लीजिए कि कई जो मंत्री थे तत्कालीन, उनको इस्तीफा देना पड़ा क्योंकि वो, वह फंड और अन्य चीज़ों में सुधार चाहते थे इसलिए। और उनका एक कोट है, वह कहते थे कि मैं नाश्ते में नेताओं को खाता हूँ। तो इसी के साथ हम लोग Notebook IAS की बात कर लेते हैं। आइए, सबसे पहले आप लोगों से हमारा निवेदन है कि हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा कीजिए, स्किप मत किया कीजिए और इस पर लाइक और कमेंट भी किया कीजिए। और साथ ही साथ आप लोग गूगल प्ले स्टोर से जाइए, notebook IAS education for all type कीजिए, ऐसा लोगो दिखाई देगा और उसे डाउनलोड कीजिए और लॉगिन कीजिए। और जो भी आपकी परीक्षाएं आयोग द्वारा कराई जाती हैं सिविल सर्विसेज को के रूप में, चाहे वह यूपीएससी हो या State PCS हो, उन सभी परीक्षाओं का, जैसे मान लीजिए आपका आर ओ ए आर ओ हो गया, बीपीएससी हो गया और आपका यूपी पीसीएस अपर हो गया, तो उसी के पैटर्न को फॉलो करते हुए, आयोग के पैटर्न को फॉलो करते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज बेहद ही कम कीमत पर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में कराते हैं। तो आप उससे जुड़िए और लाभान्वित होइए। धन्यवाद।